Hello friends, welcome to Virtuous channel. आप सभी का Virtuous चैनल में स्वागत है। आज आपके लिए I B P S P O mains दो हज़ार अठारह का कंप्लीट exam analysis हम लेकर आए। इस सेशन में हम बात करेंगे डिफरेंट सब्जेक्ट से किस किस टाइप के सवाल पूछे गए, ओवरऑल level क्या था, सेक्शन वाइज level क्या था और क्या मेजर चेंजेस देखने को मिले बाकी डिफरेंट मेंस level के एग्जाम से, जैसे कि for example S B I P O mains. Expected ये था कि S B I P O mains से काफी similar I B P S P O mains आएगा, पर ऐसा हुआ नहीं। कुछ मेजर चेंजेस देखने को मिले, स्पेशली इन क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, मतलब मैथ सेक्शन में कुछ बड़े चेंजेस देखने को मिले जो एस बी आई पी ओ से बिल्कुल मेल नहीं खाते थे। तो ठीक है, सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं रीजनिंग का। रीजनिंग का ओवरऑल level अगर बात की जाए तो मॉडरेट टू डिफिकल्ट था, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, ठीक ठाक लेवल के क्वेश्चंस आप आराम से अटेम्प्ट कर सकते हैं। मैं आपको सिर्फ अभी ये बताऊंगा कि कौन कौन से टॉपिक से सवाल आए थे, मैं ये नहीं बताऊंगा कि क्या गुड अटेम्प्ट्स रहेगा, क्या आप एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, उसके लिए हम अलग से वीडियो तैयार करेंगे जिसमें आपको अच्छे से बताया जाएगा कि क्या आपके इंडिविजुअल अटेम्प्ट्स रहने चाहिए थे, क्या आपके ओवरऑल अटेम्प्ट्स रहने चाहिए थे और क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकती है। ठीक है, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं कंप्यूटर की। तो रीजनिंग के साथ ही आपके कंप्यूटर का भी आता है, पर कंप्यूटर से कोई भी सवाल नहीं पूछा गया था। तो जितने भी सवाल थे सभी के सभी क्या थे, रीजनिंग के थे। ठीक है, तो एक तो आपसे ट्रायंगुलर सीटिंग अरेंजमेंट पूछा गया था, जिसमें एक ट्रायंगल था जिसमें छह लोगों को बिठाया जा रहा था, छह लोगों को बिठाया जा रहा था, लोगों के साथ साथ उनके फेवरेट पेट्स भी दिए गए थे। तो पेट्स को अरेंज करना था और लोगों को अरेंज करना था। बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, किया जा सकता था, इतनी बड़ी बात नहीं थी, आप कर सकते थे। ठीक है, इसके साथ साथ आपका एक फ्लोर बेस्ड पजल था, फ्लोर बेस्ड पजल था जिसमें आ, और भी सर्टेन वेरिएबल्स थे, बहुत ही पांच सवाल उससे थे, बहुत डिफिकल्ट लेवल का था। ठीक है, इसके साथ साथ आपका मंथ बेस्ड एक पजल था। मंथ बेस्ड पजल क्या था, ऑड इवन डेज थे, सात महीने थे, सेवंथ मंथ्स थे, ऑड इवन डेज थे और पांच क्वेश्चंस इस पे पूछे गए थे। इसके अलावा आपके रेक्टेंगुलर एक सीटिंग अरेंजमेंट था, ठीक है, जिसमें डायरेक्शन और डिस्टेंस भी इंक्लूड किया गया था। सिर्फ सीटिंग अरेंजमेंट नहीं था, इसके अंदर डिस्टेंस और डायरेक्शन भी इंक्लूड किया गया था और इससे कुछ सवाल पूछे गए थे। फिर आपके पैरेलल लाइन अरेंजमेंट था, ठीक है, तो दो थे और दोनों में अनसर्टेन नंबर ऑफ पीपल थे और आपको बताना था कुछ इंफॉर्मेशन के साथ। ओवरऑल अगर सीधा सीधा देखा जाए तो तेईस से पच्चीस सवाल थे, डिफिकल्ट लेवल था, पर मेन ये था कि बहुत सारी शॉर्ट पजल्स भी थी जिसके अंदर पजल के साथ साथ आपको डेटा सफिशिएंसी भी ऐड की गई थी, ठीक है। तो शॉर्ट पजल्स के साथ, जैसे शॉर्ट पजल हो सकती है आपकी किसी भी टॉपिक पे बेस्ड हो सकती है, और साथ साथ आपकी डेटा सफिशिएंसी बहुत सारे सवालों में इंक्लूड की गई थी रीजनिंग एबिलिटी में, ठीक है। इनपुट आउटपुट के तीन से पांच सवाल तीन से पांच सवाल पूछे गए थे। बहुत ही इजी लेवल का इनपुट आउटपुट था। इनपुट आउटपुट किस पे था आपका, जो बॉक्स बेस्ड जो न्यूमेरिक वाला आता है, बॉक्स बेस्ड जो न्यूमेरिक वाला होता है, चार स्टेप थे आपके उसके अंदर, बहुत ही इजी क्वेश्चन था। और पैटर्न क्या था, पैटर्न था आपको मल्टीप्लीकेशन करना है और उसके बाद एडिशन स्लैश सब्ट्रैक्शन करना है, तो आराम से आपसे इनपुट आउटपुट तो सॉल्व हो जाने चाहिए। कोडिंग डिकोडिंग पे हमने तीन सवाल दिए हैं, सिंबल्स पे था, ओल्ड पैटर्न पे था, और आराम से आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपका अल्फाबेट पे एक सवाल था, ठीक है, अल्फाबेट पे एक सवाल था। इसके अलावा आपके लॉजिकल रीजनिंग पे दस सवाल थे, जिसमें लॉजिकल रीजनिंग के ज्यादातर जो टॉपिक्स जो थे वो या तो करंट अफेयर्स पे थे या इकोनॉमिक्स पे थे। तो दस में से आप ती, तीन चार सवाल आप आराम से इसमें अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। फिर मिसलिनियस, मिसलिनियस के अंदर आपके एक तो आ जाता है कि जो अल्फा न्यूमेरिक सीरीज है, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज कौन सी, कंडीशन बेस्ड, मतलब आपको कुछ सिंबल्स नंबर्स दिए हुए हैं, नीचे उनके कोड्स दिए हुए हैं, प्लस नीचे कुछ दो से तीन कंडीशंस जिसके हम ऑलरेडी अटेम्प्ट ऑलरेडी प्रैक्टिस कर चुके हैं, कुछ कंडीशंस दिए हुए हैं और उस पर बेस्ड दो से तीन सवाल पूछे गए थे, ठीक है। प्लस इसके अलावा आपकी एक पजल ईयर बेस्ड पजल भी पूछी गई थी। ईयर बेस्ड पजल भी एक पजल थी जिसमें एक वेरिएबल था जिसमें आपको फ्रूट्स भी बता रखे थे, तो उससे भी कुछ सवाल पूछे गए थे। तो शॉर्ट शॉर्ट पजल्स खूब थी, जैसे कि मैंने आपको बोला था, short puzzles plus data sufficiency के आपको सवाल खूब देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो पैंतालीस क्वेश्चन से डिफरेंट डिफरेंट मार्क्स के थे, कुछ एक मार्क्स के थे और कुछ दो मार्क्स के सवाल भी थे। ओवरऑल लेवल मीडियम से डिफिकल्ट आप बता सकते हैं, पर स्टिल जितनी आपको कट ऑफ के लिए क्वेश्चन चाहिए उतने आप आराम से अटेम्प्ट कर सकते हैं, इनपुट आउटपुट आराम से कर सकते हैं, ठीक है। जो मंथ बेस्ड पजल आया था उसको सॉल्व किया जा सकता है, थोड़ा था पर फिर भी इतना डिफिकल्ट नहीं था। इसके अलावा कोडिंग डिकोडिंग के सवाल आप कर सकते हैं, मिसलेनियस से कुछ सवाल किए जा सकते हैं और लॉजिकल रीजनिंग के भी तीन चार सवाल आप कर सकते हैं। अगर इतने भी आप अगर सही कर देते हैं तो आप कट ऑफ तो आराम से क्लियर कर देते हैं रीजनिंग के लिए, जितने आपको मार्क्स लाने चाहिए उतने अटेम्प्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये तो बात हुई रीजनिंग की। रीजनिंग के बाद आता है क्वांट। क्वांट बहुत ही ज्यादा अनएक्सपेक्टेड था, बहुत डिफिकल्ट था और बहुत ज्यादा लेंदी भी था। स्टूडेंट्स को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुई है क्योंकि डी आई पूछा गया, पर डी आई के अंदर भी बहुत ही अलग अलग तरह का डी आई पूछा गया, स्ट्रेट फॉरवर्ड जो आपके डी आई होते हैं वो नहीं था, ठीक है। डेटा सफिशिएंसी बहुत ज्यादा था, डेटा सफिशिएंसी डी आई के अंदर भी इंक्लूड किया गया है, डेटा सफिशिएंसी आपके मिसलेनियस के अंदर भी बहुत ज्यादा देखने को मिला है, ठीक है। और नंबर सीरीज भी पूछी गई, पर नंबर सीरीज अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पे नंबर सीरीज पूछ ली गई, मतलब आपको एनथ टर्म निकालने की जरूरत थी। एनथ टर्म जो आपकी जनरली नंबर सीरीज नहीं रहती है, एनथ टर्म वाली नंबर सीरीज, नई पैटर्न की नंबर सीरीज से तीन सवाल पूछे गए। डेटा सफिशिएंसी से पांच सवाल पूछे गए, डी आई से अठारह सवाल। डी आई में क्या क्या था, रेडार बेस्ड डी आई था, उसमें भी काफी कंफ्यूजिंग था। डीएस डेटा सफिशिएंसी के साथ एक ग्राफ बेस्ड डी आई था, जिनका इनकम बेस्ड एक डी आई दिया गया था, जिसके साथ डेटा सफिशिएंसी पूछा गया था, बहुत अजीब सा था। एक सीधा डी आई आपका टाइम एंड वर्क पे जरूर था, जिसको आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं, बस वही एक डी आई थोड़ा सॉल्व हो सकता है। प्रोबेबिलिटी पे इवन कुछ सवाल पूछे गए, ठीक है। मिसलेनियस के आपको खूब सवाल देखने को मिले, मिसलेनियस के भी पांच पांच क्या पांच से ज्यादा सवाल है, जैसे टाइम एंड वर्क का भी मिसलेनियस में आ गया, स्पाइट टाइम डिस्टेंस भी मिसलेनियस में लेंगे हम, मेंसुरेशन का जो एक सवाल है वो भी मिसलेनियस में लेंगे, तो दस एक सवाल लगभग आपके मिसलेनियस से भी पूछे गए, ठीक है। इसके अलावा क्वांटिटी कंपैरिजन के भी कुछ सवाल आपसे पूछे गए, ठीक है। ओवरऑल देखा जाए कुछ सवाल एक मार्क्स के थे, कुछ सवाल दो मार्क्स के थे। शॉर्ट केसलेट टाइप के डी आई आपसे कुछ पूछे गए, जिनमें कुछ सेट ऑफ स्टेटमेंट्स थे जिनके साथ कुछ डेटा दिया गया था और नीचे एक से दो क्वेश्चन उस पर बेस्ड पूछे गए थे in form of even data sufficiency, कि इनमें से कौन कौन से, जैसे ए बी सी डी आपके ऑप्शन है, तो ए और सी को लेके हम आंसर निकाल सकते हैं, बी और डी को लेके आंसर निकाल सकते हैं। इस तरह से आपसे कुछ अलग टाइप के ही सवाल पूछ लिए गए और लेवल बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट था, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन थे आपके एक मार्क्स के, कुछ क्वेश्चन थे आपके दो मार्क्स के, बाकी टेबल आपको नीचे दिया गया, इसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। ट्विस्ट था, जितने भी सीधे के सीधे सवाल नहीं थे, इवन अर्थमेटिक में भी ट्विस्ट था, अर्थमेटिक में भी डेटा सफिशिएंसी डाल दिया गया था, काफी ज्यादा इजी नहीं था बिल्कुल भी। आप इसमें अटेम्प्ट करना काफी डिफिकल्ट रहा स्टूडेंट्स के लिए, जितना हमें फीडबैक मिला है सबसे ज्यादा डिफिकल्ट अभी तक के मेंस के जितने भी पेपर हुए उनमें सबसे ज्यादा डिफिकल्ट ये ही सेक्शन बताया गया है, ठीक है। अब उसके बाद जनरल अवेयरनेस के थोड़ी बात कर लेते हैं। चालीस क्वेश्चन थे जनरल अवेयरनेस से। ओवरऑल इसका लेवल मॉडरेट था, कुछ ज्यादा अनएक्सपेक्टेड चीजें नहीं आई थी। करंट अफेयर्स मेनली मई से लेकर नवंबर के बीच के थे। आ, कुछ ही सवाल आपके स्टेटिक और बैंकिंग अवेयरनेस से आए, बाकी मेनली आपके करंट अफेयर्स ही रहे मई से नवंबर तक के, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव टेस्ट, डिस्क्रिप्टिव टेस्ट आपको पता है पच्चीस मार्क्स का था, लिमिट था आपका टाइम लिमिट तीस मिनट, आधे घंटे का था। आ, पांच ऑप्शंस थे, पांच ऑप्शंस में थे आपको लेटर और ऐसे एक चूज करना था। लेटर की मैक्सिमम वर्ड्स थे वन फिफ्टी वर्ड्स, ठीक है। आ, पहला था write a letter to the editor on types of pollution and how to reduce it, ठीक है। सेकंड आपको जो दिया हुआ था write a letter to your neighbour thanking them for their help in the hour of need, ठीक है। नेक्स्ट था आपका एसे राइटिंग के दो सौ वर्ड्स और फेक न्यूज पे था, magazines and journals have switch to digital media, इस पे था पूछा गया। Does India needs a universal health care system, health care system पे था। और फाइनल था advantages of learning foreign languages. तो ये कुछ लेटर राइटिंग और एसे राइटिंग के टॉपिक थे। पच्चीस मार्क्स का वेटेज था और आधे घंटे का आपके पास टाइम था, और ये आपके ऑप्शन थे, ऑप्शंस में से आपको एक एक चूज करना था, ठीक है। तो डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में कोई सरप्राइज नहीं था, ना ही जनरल अवेयरनेस पे था। जो मेन सरप्राइज था सबसे बड़ा वो था क्वांट के अंदर, क्योंकि पूरा का पूरा पैटर्न ही चेंज हो गया। शॉर्ट केस लिए डी आई स्कूप पूछे गए with data sufficiency, data sufficiency even आपके जो मिसलेनियस और अर्थमेटिक प्रॉब्लम्स है उनमें आया। नंबर सीरीज जो नहीं पूछे जो पूछा गया, पर पूछा गया किस तरह का, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन वाला पूछा गया। और जितने भी आपके इवन चाहे मिसलेनियस सवाल हो चाहे डी आई पे रहो, सभी के सभी बहुत ज्यादा डिफिकल्ट थे। रीजनिंग में बहुत ज्यादा कोई सरप्राइज नहीं था, रीजनिंग में इनपुट आउटपुट इजी था, कोडिंग डिकोडिंग और सीरीज के जो कुछ सवाल पूछे गए वो इजी थे। लॉजिकल रीजनिंग से कुछ सवाल आप आराम से कर सकते थे। शॉर्ट पजल्स खूब थी, बड़ी पजल्स भी थी, शॉर्ट पजल्स भी थी, दोनों मिला के खूब थी, जिसमें से आप सर्टेन लेवल के जो आपको लाने की जरूरत है रीजनिंग में आप वो आराम से अटेम्प्ट करके सॉल्व कर सकते हैं। तो मेन रीजनिंग में इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, जो लेवल आप एक्सपेक्ट करते हैं डिफिकल्ट लेवल जिस लेवल का वही रहा। मैथ्स में मेन प्रॉब्लम रहा क्योंकि अनएक्सपेक्टेड था, डिफिकल्ट भी था और लेंदी भी था, तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर क्वांट के अंदर ही आई। अब इसके साथ सेशन खत्म करने से पहले एक बात बोलना चाहूंगा, अगर आपको सेशन अच्छा लगता है, आपको हमारे चैनल अच्छा लगा हो, हमने जो I B P S P O mains के लिए आप आपके लिए कुछ सवाल लेकर आए थे, सेशंस जो करवाए गए थे, इवन डिफरेंट बैंक एग्जाम्स के आपको अच्छे लगते हो और आप सब्सक्राइब नहीं कर पाए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ साथ बेल आइकन और प्रेस कीजिए, जिससे कि जब भी हम कोई नया वीडियो डालें तो डायरेक्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Now that's all for today's session. Have a nice day.